हेलो, इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के function library group में autosum के बारे में और Recently Used Function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे autosum है, ये क्या करता है, ऑटोमेटिकली ऐड करता है। जैसे हमें सम करना है या एवरेज निकालनी है या काउंट करना है या मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है या मिनिमम, तो ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे निकाल के देगा। यहाँ पे हम सम करेंगे। ये देखो यहाँ पे दिया हुआ है सम, यहाँ पे ये जो नंबर है इन नंबर्स का हमें यहाँ पे सम निकालना है। तो हम यहाँ पे सम में कोई भी फार्मूला नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे autosum पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इन नंबर्स का सम यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे autosum के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सम पे क्लिक करेंगे। सम पे क्लिक करने के बाद ये देखो फार्मूला यहाँ पे लग के आ गया। ये रेंज इसने ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर ली। ये देखो यहाँ पे ये रेंज सारी इसने सेलेक्ट की, B two colon F two, ये बी टू है और ये एफ टू है, ये सारी रेंज यहाँ पे सेलेक्ट की। इसके बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये सम यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये सम होके यहाँ पे आ गया। अगर हमने एवरेज निकालनी है तो एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे autosum के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और एवरेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एवरेज निकल के नहीं आएगी, क्योंकि ये जो है ये रेंज इसको सेलेक्ट करेगा। ये देखो यहाँ पे हमने एवरेज पे क्लिक किया तो एवरेज पे क्लिक करने के बाद ये जो फार्मूला लगा हुआ है जी टू, तो जी टू ये है हमारे पास ऊपर का, तो यहाँ से इसने रेंज सेलेक्ट की। अगर हम ये, ये जो ऊपर सम किया हुआ है इसको मिटा देते हैं तो ये जो रेंज सेलेक्ट करेगा इस रेंज को सेलेक्ट करेगा। ये 98, 49, 65, 85 और 84 ये रेंज यहाँ पे सेलेक्ट होके आएगी, ना कि ये रेंज आएगी। तो इसको एवरेज को ऑटोमेटिकली निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पहले ये 408 इसको डिलीट करते हैं, इसको भी डिलीट किया। अब हमने ऑटोमेटिकली यहाँ पे एवरेज निकालनी है तो ये रेंज ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे हमने सम को डिलीट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, ये एवरेज इस सेल में निकालनी है तो हम यहाँ पे autosum के मोर बटन पे जाएंगे और एवरेज पे क्लिक करेंगे। एवरेज पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये रेंज यहाँ से सेलेक्ट होके आ गई, ये B three colon F three. इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, इन नंबर्स की एवरेज यहाँ पे निकल के आ जाएगी।
इसके बाद अगर यहाँ पे काउंट करना है तो काउंट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे autosum के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और काउंट नंबर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे रेंज ये सिलेक्ट होके आ गई, लेकिन हमने क्या करना है, ये रेंज यहाँ से अगर ये डिलीट नहीं करनी है, ब्लैंक नहीं रखनी है, अगर ब्लैंक है ये वैल्यू यहाँ पे ऊपर ये 76.2, तो ये रेंज ये सिलेक्ट होके आ जानी थी, लेकिन यहाँ पे ये रेंज दी गई है तो इसीलिए यहाँ पे आ गया जी थ्री। अगर हमने ऐसे सेलेक्ट करेंगे रेंज तो ये रेंज ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी B four colon F four. अब हम जब एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ये काउंट होके यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद इन दोनों को डिलीट करते हैं, ये डिलीट की वैल्यूज़। इसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम नंबर निकालना है ऑटोमेटिकली, तो ये हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे autosum पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैक्स पे क्लिक करेंगे। मैक्स पे क्लिक करने के बाद ये देखो ऑटोमेटिकली ये रेंज यहाँ पे सिलेक्ट हो गई। होने के बाद हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो 85 यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे निकल के आ गई। इसको डिलीट करेंगे 85 को, ये 85 यहाँ पे डिलीट किया। इसके बाद अगर मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो यहाँ पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस सेल पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे autosum पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे मिनिमम वैल्यू यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये रेंज यहाँ पे सेलेक्ट हो गई। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो है यहाँ पे मिनिमम वैल्यू है, तो ये मिनिमम वैल्यू यहाँ पे निकल के आ गई। तो इस तरह से autosum में हम सम निकाल सकते हैं, एवरेज निकाल सकते हैं, काउंट कर सकते हैं वैल्यूज़ को, मैक्सिमम वैल्यू निकाल सकते हैं, मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। यहाँ पे पहले इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। इसके बाद है रिसेंटली यूज्ड फंक्शन। तो रिसेंटली यूज्ड फंक्शन में क्या होता है, जो फंक्शन हमने अभी अभी यूज़ किए हुए हैं उन फंक्शन को यहाँ पे हम अप्लाई कर सकते हैं। जैसे हमने सपोज करो यहाँ पे ये जो मैक्सिमम वैल्यू है ये निकालनी है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो हम सीधा यहाँ पे रिसेंटली यूज्ड यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैक्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, हम सीधा यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ये मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे आ गई। इसके बाद अगर हम यहाँ पे एवरेज निकालना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद रिसेंटली यूज्ड पे जाएंगे तो रिसेंटली यूज्ड पे जाने के बाद हम एवरेज पे क्लिक करेंगे। ये देखो एवरेज पे क्लिक किया, एवरेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे एवरेज आ जाएगी और रेंज ये सेलेक्ट होके आ जाएगी। और यहाँ पे इस डायलॉग बॉक्स में भी दिया होता है कि ये एवरेज है यहाँ पे। इसके बाद सीधा हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो एवरेज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद फिर हम यहाँ पे इन दोनों वैल्यूज़ को डिलीट करते हैं। ये डिलीट की, डिलीट करने के बाद अगर हम सम करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और रिसेंटली यूज्ड जो फंक्शन है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, सम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, रिसेंटली यूज्ड यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे यहाँ पे मिनिमम वैल्यू यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे मिनिमम वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो जो फंक्शन हमने रिसेंटली अभी अभी यूज़ किए होते हैं उनको हम यहाँ पे डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने autosum के बारे में और रिसेंटली यूज्ड फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।